सिरसा का एकमात्र रेजिडेंशियल व डे बोर्डिंग स्कूल, जहां पर आपके बच्चे की शिक्षा, खेल एवं कंपटीशन की तैयारी एक साथ हो रही है। कक्षा थर्ड से हॉस्टल शुरू। कानपुर, दिल्ली, सीकर व साउथ इंडिया से स्टाफ कर्नल वीएच सिसोदिया व सूबेदार एआईजी लालचंद पारिक के मार्गदर्शन में बच्चों की नौवीं से ही कैरियर काउंसलिंग करके उन्हें उच्च दर्जे की डिफेंस की तैयारी करवाई जाती है। इस साल 23 बच्चों ने आर्मी की भर्ती पास की। Address Gyan Jyoti public school एवं डिफेंस व sports academy, triple nine two five seven double one double one, eight nine two nine double five double one double one.
नमस्कार, स्वागत आपका K Haryana पे। मैं हूं आपके साथ ramesh jakhar. इस वक्त मैं मौजूद हूं चौपटा क्षेत्र में और यहां पे आपको बता दें कि हिसार घग्गर ड्रेन, जिसने कि चौपटा में पिछले साल पूरा आतंक मचाया था, पानी जो है वो जगह जगह पे ओवरफ्लो होकर के हिसार घग्गर ड्रेन टूट गई थी, जिससे कि चौपटा क्षेत्र के सैकड़ों क्या हजारों लाखों एकड़ जो भूमि है वो जलमग्न हो गई थी, किसानों की फसलें डूब गई थी, खड़ी फसलें बर्बाद हो गई थी और किसानों के घर के घर जो है वो डूब गए थे। काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों का सामना जो है वो किसानों को करना पड़ा था। तो आज मैं यहाँ पे फिर से पहुँचा हूँ इस हिसार घग्गर ड्रेन पे। ये यहाँ पे आने का मेरा रीज़न क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये तस्वीर दिखाना चाहूँगा। ये तस्वीर देखिएगा, ये हिसार घग्गर ड्रेन की। जब चौपटा से भट्टू रोड पे जाते हैं तो वहाँ की ये तस्वीर है। देखने में जो है वो ये आ, पानी आपको दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ये चलता हुआ पानी नहीं, ये खड़ा हुआ पानी है। और जब इसमें पानी और ज़्यादा आएगा तो जो है वो पानी जो है वो बहाव होगा, बहाव के कारण जो है वो ऊपर पानी जो है वो ज़्यादा चढ़ने की संभावना जो है वो हो जाती है, क्योंकि इसमें साफ़ सफाई नहीं है। ये साफ सफाई आप देखिएगा किनारों के ऊपर की अगर बात करूं तो किनारों पे आप देखिएगा किस प्रकार से घास फूस जो है वो उगी हुई है, सरकंडा जिसको बोलते हैं वो यहाँ पे हमें किनारों पे देखने को मिला है। अब पिछली बार जब त्रासदी हुई थी इस क्षेत्र के अंदर तो उसमें मुख्य जिम्मा जो है वो सफाई व्यवस्था को ही ठहराया जा रहा था कि इस नहर की, इस घग्गर ड्रेन की जो है वो सफाई ना होने के कारण जो है जगह जगह से ये पानी जो है वो ओवरफ्लो हो रहा है, नहर ओवरफ्लो हो रही है और ये पानी जो है वो किसानों के खेतों की ओर जा रहा है। केवल इस तरफ नहीं, दूसरी तरफ भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। हाँ, कैमरा सहयोगी से गुजारिश करूंगा कि आपको दिखाए। ये देखिएगा, ये तस्वीर देखिएगा, यहाँ पे भी साफ सफाई जो है वो ठीक है, बीच में जो है वो इतना ज़्यादा इसमें आ, गंदगी या वनस्पति या घास फूस उगा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन साइडों की अगर बात करें तो जो है साइडों में काफ़ी इस घग्गर ड्रेन के किनारों पे जो है वो हमें आ, ये सरकंडा जो है वो उगा हुआ दिखाई दे रहा है। जब पानी यहाँ से इसमें से बहता हुआ आएगा तो जो है ये जो बीच में घास फूस उगा हुआ है ये भी काफ़ी जो है वो अड़चन पैदा करेगा, जिससे कि पानी का बहाव जो है वो इतना ज़्यादा तेज नहीं हो पाएगा। अब यहाँ पे मैं आपको अलग-अलग जगह की तस्वीरें दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले ये तस्वीर देखिएगा, ये तस्वीर है निर्माण गांव के पास हिसार घग्गर ड्रेन की, जहां पे एक तरफ तो जो है वो आ, कुछ ठीक साफ व्यवस्था जो है वो सफाई व्यवस्था दुरुस्त दिखाई दे रही है, लेकिन वहीं दूसरी ओर अगर बात करें तो दूसरी ओर आप देखिएगा जो पेड़ पौधे इसके अंदर उगे हुए हैं उन पेड़ पौधों की टहनियाँ जो है वो बिल्कुल नीचे जो है वो भूमि को टच करती हुई दिखाई दे रही है। ये भी कहीं ना कहीं इस हिसार घग्गर ड्रेन के टूटने का जो कारण बनती है। उसके बाद ये तस्वीर देखिएगा, ये तस्वीर है जब दड़बा से जो है वो रुपाना की तरफ जाते हैं तो वहाँ की तस्वीर है, बीच में जो है वो ये हिसार घग्गर ड्रेन आती है। तो यहाँ पे भी आप देखिएगा
कि यहाँ भी आ, बीच में जो है वो इसके घास फूस उगी हुई है। इसके अलावा मैं आपको एक तस्वीर जो है वो ये दिखाना चाहूँगा। ये तस्वीर देखिएगा, ये जब सिरसा से चौपटा आते हैं या सिरसा से भादरा रोड पे आते हैं तो बीच में जो है वो हिसार घग्गर ड्रेन जो है वो निकलती है, तो वहाँ की तस्वीर है। यहाँ पे भी देखिएगा कि काफ़ी अच्छी आ, आ, संख्या में यहाँ पे सरकंडा जो है वो हमें दिखाई दे रहा है और काफ़ी इस एक किनारे को दोनों तरफ जो है वो किनारे को सरकंडे ने जो वो घेर रखा है। तो ऐसे में जब पानी इस घग्गर ड्रेन के अंदर से चलता है वो कितना ओवरफ्लो है या नहीं है या किनारा कितना ऊपर इससे पानी से रह चुका है, तो ये सरकंडे के कारण जो है वो दिखाई नहीं देता। तो ऐसे में प्रशासन को चाहिए, सरकार को चाहिए कि ये तमाम इस पूरे हिसार घग्गर ड्रेन की सफाई जो है वो करवाए, क्योंकि हर साल इसका बजट आता है, हर साल इसका टेंडर होता है, न जाने वो कहाँ जो है वो गुम हो जाता है, क्या उसकी सफाई होती है या नहीं होती है। लेकिन इस बार जो है वो सफाई होती है या नहीं होती, वो लगातार हम आपको दिखाते रहेंगे।
तो अब ऐसे में यहाँ पे आने का लगातार जो है वो आता रहूँगा मैं, और प्रशासन ताकि इस बारे में अवेयर हो सके कि सफाई व्यवस्था जो है वो करवाई जानी है। पिछली बार की अगर बात करें तो पिछली बार प्रशासन लगातार एक ही बात कह रहा था कि सफाई व्यवस्था जो है वो दुरुस्त करवाई हुई है, लेकिन इस बार लगातार जो है वो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसी सफाई व्यवस्था है। चलिए, एक किसान है, शक्कर मंदोरी के रहने वाले हैं, यहाँ से गुजर रहे थे, तो नाथुश्री चौपटा और माखोसरानी गांव के बीच में ये इस वक्त मौजूद है। भाई साहब, सफाई व्यवस्था, क्योंकि आपका गांव भी इस त्रासदी में शामिल हुआ था, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे?
कहना तो हमारा तो यही कहना है भाई साहब, पिछली बार भी हमने आवाज़ उठाई थी, सोशल मीडिया पे आवाज़ उठाई थी, तो कहीं थोड़ा बहुत उस पर काम हुआ था। प्रशासन ने सफाई करी थी, लेकिन ऐन मौके पे करी थी, तो बाद में काफ़ी समस्याएं आई थी। हमारे एरिया में ये बिल्कुल ओवरफ्लो ही था, और ओवरफ्लो की कंडीशन ये है कि अगर हमारे गांव के आसपास अक्रमदौरी, शाहपुर या चारवाड़ा के आसपास अगर ये टूट जाएगा तो ये तीनों चारों गाँव मतलब डूबने के कगार पे होते हैं। अब आप देख रहे हो यहाँ पे पानी रुका हुआ है, सफाई दोनों साइड आप देख रहे हो। इसका मतलब जो पटड़े हैं ना, जो बांध आस पास के जो बांध है वो बिल्कुल मेरे ख्याल में अब बारह महीना हो गया इनको मतलब तैयार करे हुए। अब दोबारा से वो पानी आ जाएगा, दो महीने तीन महीने के बाद वो सीज़न आ जाएगा बारिश वाला, तो फिर ओवरफ्लो होने लग जाएगा। और सफाई इसकी एन मौके पे मशीनें आएंगी यहाँ पर, तो फिर आप समझ पा रहे हो कि भी साथ के साथ कितनी सफाई हो पाएगी इसकी। हाँ
यानी कि प्रशासन को अब समय से पहले, समय रहते सफाई कर लेनी चाहिए
बिल्कुल यही, बिल्कुल यही। अगर समय पर अगर नहीं प्रशासन जागेगा तो फिर समस्याएं वही आएगी। प्रशासन ने तो वो ही है, खर्चा लगाना है सरकार का लग जाएगा, लेकिन जो रिस्क जो है वो किसान का, जमींदार का है।
जमींदारों को।
फसलें डूब जाएगी, गांव डूब जाएंगे, खेतों में जो ढाणियाँ बनी हुई हैं वो टूट जाएंगी। अब पीछे सी जो पिछली बारी जो पानी ओवरफ्लो हो टूटे हो तो बिना कारण हमारे गांव की दो तीन ढाणियाँ में पानी बढ़ गयो, बिना कारण में दो दोनों तीनों ढाणियाँ में चीर आ गई। नई नई ढाणियाँ बनाई, नया मकान बनाएड़ा, तो जमींदार मुश्किल आऊँ पीछो इकट्ठो करके मकान बनावे। मकान मने ये लगे एक आदमी आपकी उम्र में एक ही मकान बना सके, दोबारा बनाने को डोल को नहीं हुए। तो bima इन तरिया की अगर जब हो जाएगी तो फिर वो के पेश कर लेगो।
ठीक है, मतलब कि अब आपकी तरफ से लगातार मांग उठाई जाएगी कि सफाई व्यवस्था करवाई जाए, क्योंकि गांव के गांव अगर इकट्ठा होकर के प्रशासन के पास जाएंगे तो कुछ समाधान होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, एक एकला प्रशासन की भी जिम्मेदारी को नहीं, एक आम जनता की भी इमा जिम्मेदारी है। अब थे देखने लग रहे हो इन्हें इमा कचरो डालने लग गया। अब मैं इन्हें हमारे गांव के आसपास देखा तो अब पीछे सी मैं परसों चौथा बिना कर निकले हो तो क्या कि गाँव में ब्याह शादी हुआ तो डिस्पोजल वगैरह जो वो सामान हुआ नहीं, वो मतलब कूड़ो करकट केस का वो सेम नाला के जमा किनारे में ठोकने लग रहा है, तो वो आगे आगे जाके खटीन खड़ा रुका ही गो भी किन भी समस्या तो आम जनता की ही आनी है, किन की आम जनता को भी फर्ज बना है भी इन तरीका का अपन कदम ना उठाना चाहिए। और जो जमींदार है बे जो किनारा पर जगह जमींदार है बन भी थोड़ी सी इन चीज़ पर गौर करनी चाहिए भी जठे बन ये लगे भी वो वीक पॉइंट है तो बठे प्रशासन ने भी बारे में सूचना दे के वो टाइम अगर भी पर कोई कार्रवाई करवानी चाहो तो जिम्मेदारी आम जनता की।
शुक्रिया बातचीत के लिए। तो यहाँ पे चौपटा क्षेत्र के लोगों को पहले से ही अवेयर करना चाहूँगा कि लगातार जो है वो आप प्रशासन के सामने गुहार लगाइएगा ताकि ये जो है इस हिसार घग्गर ड्रेन की सफाई हो सके, जिससे कि आने वाले समय में आपको जो है वो पिछले साल की तरह त्रासदी का, भयंकर त्रासदी का सामना ना करना पड़े और सरकार से ये मांग ना करनी पड़े कि हमारी स्पेशल गिरदावरी करवाइएगा, हमें उचित मुआवजा दीजिएगा। जिस प्रकार से आप वो मांग करते हैं उससे अगर थोड़ी सी भी मांग सफाई व्यवस्था की अगर कर लेंगे तो आपके घर, आपके खेत जो है वो डूबने से, आपकी फसलें डूबने से बच जाएंगी और आप जो है आपकी खेत की आमदन जो है वो उतनी ले सकेंगे। खैर, आप इस वीडियो को लेकर के क्या कुछ कहना चाहेंगे? क्या चौपटा क्षेत्र के लोगों को ये मांग उठानी चाहिए? क्योंकि अभी बहुत समय पड़ा है, दो तीन महीने का समय अभी पड़ा हुआ है। दो तीन महीने में जो है वो साफ सफाई, अगर सफाई व्यवस्था इस घग्गर ड्रेन की हो जाती है, ये पटरों के ऊपर जो है वो चलने के लिए, व्हीकल जाने के लिए जगह बन जाती है, तो जो है उसके बाद अगर किसी तरह से कहीं पर भी कोई घग्गर ड्रेन के ओवरफ्लो या टूटने की अगर हल्की सी नौबत आती भी है तो उसको किसान जो है वो अपने स्तर पे ही जो है उसको सुलझा सकते हैं। खैर, आप इस वीडियो को लेकर के क्या कुछ कहना चाहेंगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कैमरा सहयोगी बिट्टू माइल के साथ Ramesh Jakhar, K Haryana.